श्री भक्तमाल में श्री कृष्ण के षोडश सखा। रक्तक पत्रक और पत्री सब ही मन भावे। मधुकंठो मधुबर्तव रसाल विशाल सुहावे। प्रेम कंद मकरंद सदा आनंद चंद्रहासा। पेयद बकुल रसदान शारदा बुद्धि प्रकाशा। सेवा समय बिचारे के चारों चतुर चित की लहे। ब्रजराज सुमन संग सदन बन, अनुग सदा तत्पर रहे। रक्तक, पत्रक और पत्री, ये सबके मन को प्रिय लगते हैं। मधुकंठ, मधुव्रत, रसाल, विशाल, प्रेमकंद, मकरंद, सदानंद, चंद्रहास, प्यद, बकुल, रसदान, शारदा और बुद्धि प्रकाश, ये सुंदर सुशील एवं परम चतुर सखागण भगवान जी की इच्छा के अनुसार जिस सेवा का जो समय है एवं जब जो सेवा उचित है उसको विचार करके करते हैं। ये उनके प्यारे सोलह सखा हैं। ब्रजमंडल के राजा नंद जी के पुत्र श्री कृष्ण के साथ घर में तथा वन में उनके ये सोलह सखा सेवा में सदा तत्पर रहते हैं। मैं इनकी चरण रज का अर्थी हूँ। श्री कृष्ण सखाओं की सेवा। रक्तक आदि का सखा रूप में संग रह करके सेवा करना तो प्रसिद्धि है। वन में ये अन्य रूपों से भी प्यारे श्याम सुंदर की सेवा करते हैं, जैसे रक्तक लाल चंदन, कुमकुम, केसर बन करके, पत्रक तमाल वृक्ष, पलाश वृक्ष बन करके, पत्री रंग बिरंग की चिड़िया बन करके तथा ताल आदि के वृक्ष बन करके, मधुकंठ कोयल बन करके, मधुव्रत भ्रमर बन करके, रसाल आम्र कटल बन करके, विशाल सभी सुख एवं सुखदायक वस्तुओं का विस्तार बन करके, या बड़े बड़े शाल के वृक्ष बन करके अथवा शाल दुशाले बन करके, प्रेम कंद कंद विशेष बन करके, मकरंद पुष्प रस कुंद पुष्प बन करके, सदानंद आनंद प्रकाश वस्तु बन करके, चंद्रहास चंद्रमा की किरण बन करके, पेयध मेघ बन करके, बकुल मोलसिरी का पेड़ बनकर, रसदान रस में पदार्थ बनकर, शारदा शाखाहुली जड़ी बन करके एवं बुद्धि प्रकाश ब्राह्मी बूटी बन करके सेवा करते हैं। श्री भक्तमाल में जम्बू द्वीप के भक्त, सप्तद्वीप के भक्त, जम्बू और प्लक्ष सालमली बहुत राज ऋषि, कुश पवित्र पुनि क्रौच कौन महिमा जाने लिखी। साक विपुल विस्तार प्रसिद्ध नामी अति पोहकर, पर्वत लोक अलोक ओक टापू कंचन धर। हरिभृत्य बसत जे जे जहाँ, तीन सौ नित प्रति काज, सप्त दीप में दास जे ते मेरे सिरताज। जम्बूद्वीप, प्लक्षद्वीप और शालमली द्वीप में बहुत से ऋषि राज भक्त हैं। कुशद्वीप और क्रौच द्वीप ये अति पवित्र हैं। यहाँ के भक्तों की महिमा कौन जान सकता है। शाकद्वीप और पुष्कर द्वीप इनका बहुत विस्तार है और इनके नाम बहुत प्रसिद्ध हैं। लोकालोक पर्वत, सरमय भूमि एवं अन्य द्वीप समूहों में जो भगवान जी के सेवक निवास करते हैं, उनसे हमारा नित्य ही प्रयोजन है। सातों द्वीपों में जो भगवान जी के दास हैं, वे मेरे सिर के मुकुट हैं। सप्तद्वीप और वहां स्थित भगवत भक्त। श्री प्रियव्रत के रथ के पहिए से जो लीकें बनी, वे ही सात समुद्र हुए और उनसे एक ही भूमंडल सप्तद्वीप में विभक्त हो गया। जम्बूद्वीप, इसका विस्तार एक लाख योजन है। इसमें 1100 योजन ऊंचा और इतने ही विस्तार वाला विशाल जामुन का वृक्ष है। अतः इस द्वीप का नाम भी जम्बू द्वीप पड़ गया। वे अपने ही समान परिमाण और विस्तार वाले खारे जल के समुद्र से परिवेष्टित है। श्री प्रियव्रत जी के पुत्र आघृत्र जी इसके अधिपति हुए। दूसरा द्वीप है प्लक्ष द्वीप। इसका विस्तार दो लाख योजन है। ये खारे समुद्र को चारों ओर से परिवेष्टित किए हैं। इसमें 1100 योजन ऊंचा और इतने ही विस्तार वाला सर में प्लक्ष पाकर का वृक्ष है। इसी कारण इसका नाम प्लक्ष द्वीप हुआ। ये अपने ही समान परिमाण और विस्तार वाले इक्षु रस के समुद्र से घिरा हुआ है। श्री प्रियव्रत जी के पुत्र इधम जी जी इसके अधिपति हैं।
तीसरा है शालमली द्वीप। इसका विस्तार चार लाख योजन है। ये इक्षुरस के समुद्र को चारों ओर से परिवेष्टित किए है। इसे प्लक्ष द्वीप के पाकर के ही समान सालमली सेमर का वृक्ष है। कहते हैं, यही वृक्ष अपने वेद में पंखों से भगवान जी की स्तुति करने वाले पक्षीराज गरुड़ जी का निवास स्थान है। तथा यही इस द्वीप के नामकरण का भी हेतु है। ये अपने ही समान परिमाण और विस्तार वाले मदिरा के सागर से घिरा है। श्री प्रियव्रत पुत्र यज्ञ बाहु इसके अधिपति हैं। चौथा है कुशद्वीप। मदरा के समुद्र से आगे उसको चारों ओर से घेरे हुए आठ लाख योजन विस्तार वाला कुश द्वीप है। पूर्वोक्त द्वीपों के समान ये भी अपने ही समान विस्तार वाले घृत के समुद्र से घिरा हुआ है। इसमें भगवान जी का रचा हुआ एक कुशों का झाड़ है, उसी से उस द्वीप का नाम कुश द्वीप हुआ। श्री प्रिय व्रत पुत्र महाराज हिरण्यरेता इसके अधिपति हैं। पांचवा है क्रौंच द्वीप। घृत समुद्र के आगे उसके चारों ओर उससे द्विगुण परिमाण वाला अर्थात सोलह लाख योजन विस्तार वाला क्रौंच द्वीप है। ये अपने समान परिमाण वाले दूध के समुद्र से घिरा हुआ है। यहाँ क्रौंच नाम का बहुत बड़ा पर्वत है, उसी के कारण इसका नाम क्रौंच द्वीप हुआ है। श्री प्रिय व्रत पुत्र घृत पृष्ठ इसके अधिपति हैं। छठा है शाक द्वीप। क्षीर समुद्र के आगे उसके चारों ओर बत्तीस लाख योजन विस्तार वाला शाक द्वीप है, जो अपने ही समान परिमाण वाले मट्ठे के समुद्र से घिरा है। इसमें शाक नाम का एक बहुत बड़ा वृक्ष है, उसकी मनोहर सुगंध से पूरा शाक द्वीप महकता रहता है। इसी से इस द्वीप को शाक द्वीप कहते हैं। श्री प्रियव्रत पुत्र मेधातिथि जी इसके अधिपति हैं। इसके आगे है पुष्कर द्वीप। मट्ठे के समुद्र से आगे उसके चारों ओर उससे दुगने विस्तार वाला पुष्कर द्वीप है, जो अपने ही समान विस्तार वाले मीठे जल के समुद्र से घिरा है। वहां अग्नि की शिखा के समान दैदीप्यमान लाखों स्वर्ण में पंखड़ियों वाला एक बहुत बड़ा पुष्कर कमल है, जो ब्रह्मा जी का आसन माना जाता है। इसी से इस द्वीप का नाम पुष्कर द्वीप पड़ा। श्री प्रियव्रत पुत्र वीतिहोत्र इसके अधिपति हैं।
इसके आगे है लोकालोक पर्वत। मीठे जल के समुद्र से आगे नौ करोड़ छियानवे लाख पचास हज़ार योजन के बाद लोकालोक पर्वत है। यह सूर्य आदि से प्रकाशित एवं अप्रकाशित भूभागों के बीच में है। इससे इसका नाम लोकालोक पर्वत पड़ा। इसे परमात्मा ने त्रिलोकी के बाहर उसके चारों ओर सीमा के रूप में स्थापित किया है। ये इतना ऊँचा और लंबा है कि इसके एक ओर से तीनों लोकों को प्रकाशित करने वाली सूर्य से लेकर ध्रुव पर्यंत समस्त ज्योतिर्मंडल की किरणें दूसरी ओर नहीं जा सकती। ये साढ़े बारह करोड़ योजन विस्तार वाला है। आगे है कंचनधर टापू। मीठे जल के समुद्र में आगे एक करोड़ सत्तावन लाख पचास हज़ार योजन भूमि के उपरांत कांचनी भूमि है, जो दर्पण के समान सच है। यहाँ देवकोटि के लोग रहते हैं। इसका विस्तार आठ करोड़ उनतालीस लाख योजन है। आगे जम्बूद्वीप के भक्त इलावरत अधि ईस संकर्षण अनुग सदाशिव। रमनक मच्छ मनुदास हिरण्य कुरम अर्यम इव। कुरु बराह भूभृत्य वर्ष हरि सिंह प्रहलादा। किम पुरुष राम कपि भरत नारायण बिना नादा। भद्रासु ग्रीवहय भद्रस्त्रव केतु काम कमला अनूप। मध्य दीप नवखंड में भक्त जिते मम भूप। सब दीपों के मध्य जब जम्बूद्वीप है, उसके नौ खंड हैं। उसमें जो निवास करते हैं, वे हमारे राजा हैं। हम उनकी प्रजा हैं। इलाव्रत खंड के स्वामी भगवान संकर्षण हैं और उनके मुख्य सेवक शंकर जी हैं। रमणक खंड के अधीश्वर श्री मत्स्य भगवान हैं। उनके सेवक मनु जी हैं। हिरण्य खंड में भगवान श्री कूर्म जी आराध्य हैं और अर्यम्मा उनके पुजारी हैं। कुरुखंड के अधीश श्री वरा भगवान हैं और उनकी सेवा करने वाली पृथ्वी देवी है। हरिवर्ष खंड में श्री नरसिंह भगवान विराजते हैं और उनके सेवक प्रहलाद जी हैं। किम पुरुष खंड के स्वामी श्री रामचंद्र जी हैं और उनकी सेवा में हनुमान जी तत्पर रहते हैं। भरत खंड में भगवान श्री नारायण आराध्य देव हैं, उनकी पूजा करने वाले नारद जी हैं।
भद्राश्व खंड में हयग्रीव भगवान आराध्य हैं और भद्र श्रवा जो उनके पुजारी हैं, केतुमाल खंड के अधिपति भगवान कामदेव हैं और कमला देवी उनकी सेविका है। जम्बूद्वीप के नौ खंडों में भक्ति के स्वरूप के विषय में यहाँ कुछ विवरण प्रस्तुत हैं। मध्यद्वीप नौ खंड। सातों द्वीपों के मध्य में स्थित जम्बूद्वीप के अधिपति महाराज आग्निध्र के नाभि, किमपुरुष, हरिवर्ष, इलाव्रत, रम्यक, हिरण्यमय, कुरु, भद्राश्व और केतुमाल नाम के नौ पुत्र हुए। राजा आग्निध्र ने जम्बू द्वीप का विभाग करके नौ नौ हज़ार योजन विस्तार वाले नौ वर्ष भूखंड बनाए और उन्हें एक एक पुत्र को सौंप दिया। इन्हीं पुत्रों के नाम से नौ वर्ष प्रसिद्ध हो गए। यथा राजा नाभि के नाम से अजनाभ वर्ष, किम पुरुष के नाम से किम पुरुष वर्ष इत्यादि। अजनाभ वर्ष को ही भारतवर्ष कहा जाता है। आग्निध्र नंदन राजा नाभि एवं उनकी पत्नी मेरु देवी के यहाँ स्वयं भगवान जी ने ऋषभ देव के नाम से अवतार ग्रहण किया। ऋषभ देव जी के सौ पुत्रों में राज ऋषि भरत सबसे बड़े सर्वाधिक गुणवान और महान भगवत भक्त थे। वे अत्यंत प्रतापी और धर्मात्मा हुए। उन्हीं के नाम से अजनाभ खंड का नाम भारतवर्ष पड़ा। इन नौ वर्षों में परम पुरुष भगवान वहाँ के लोगों पर अनुग्रह करने के लिए अपनी विभिन्न मूर्तियों से विराजमान रहते हैं। इन समस्त वर्षों में भारतवर्ष श्रेष्ठ है। देवता भी भारतवर्ष में उत्पन्न हुए मनुष्यों की महिमा का गान करते हैं। जिन जीवों ने भारतवर्ष में भगवान की सेवा के योग्य मनुष्य जन्म प्राप्त किया है, उन्होंने ऐसा क्या पुण्य किया है अथवा इन पर स्वयं श्री हरि ही प्रसन्न हो गए हैं। इस परम सौभाग्य के लिए तो हम भी निरंतर तरसते रहते हैं। देवता ये अभिलाषा करते हैं कि अब तक स्वर्ग सुख भोग लेने के बाद हमारे पूर्व कृत यज्ञ, प्रवचन और शुभ कर्मों से यदि कुछ भी पुण्य बचा हो तो उसके प्रभाव से हमें इस भारतवर्ष में भगवान जी की समृद्धि से युक्त मनुष्य शीर मिले, क्योंकि श्री हरि अपना भजन करने वाले का मात्र सब प्रकार से कल्याण करते हैं। इसी जम्बूद्वीप में भारतवर्ष है। ये स्वर्ग और अपवर्ग प्राप्त करने वालों की कर्म भूमि है। पृथ्वी पर भारतवर्ष के अतिरिक्त कहीं भी कर्म की विधि नहीं है। अन्य वर्ष भोग भूमियाँ हैं। जन्म जन्मांतर के महान पुण्य का उदय होने पर ही भारतवर्ष में जन्म होता है। जिनकी कीर्ति का गान करते हुए देवता भी कहते हैं, देवगण भी निरंतर यही गान करते हैं कि जिन्होंने स्वर्ग और अपवर्ग के मार्गभूत भारतवर्ष में जन्म लिया है, वे पुरुष हम देवताओं की अपेक्षा भी अधिक धन्य वड़ भागी हैं। श्री भक्तमाल में श्वेत द्वीप के भक्त श्री नारायण को बदन निरंतर ताही देखे, पलक परे जो बीच कोटि जम जातन लेखे। तिनके दर्शन काज गए तह बिना धारी, श्याम दई कर सैन उल्टी अब नहीं अधिकारी। नारायण आख्यान दृढ़ तह प्रसंग नाहिन तथा, श्वेत दीप में दास जे श्रवण सुनो तिनकी कथा। श्वेत द्वीप अर्थात भगवत धाम। भगवत धाम में श्वेत द्वीप में निवास करने वाले भगवान जी के भक्तों की गाथा कान लगाकर सुनिए। ये नारायण भगवान जी के मुखारविंद का निरंतर दर्शन करते रहते हैं। यदि कभी पलक पड़ने भर का भी व्यवधान हो जाए तो उसे वे करोड़ों नारकीय कष्टों के समान मानते हैं। किसी समय नारद जी इन भक्तों का दर्शन करने के लिए गए। नारद जी इन्हें ज्ञान उपदेश करना चाहते थे। श्री नारायण भगवान जी ने हाथ से संकेत किया कि यहाँ से लौट जाओ, क्योंकि ये रूप माधुरी में आसक्त जन तुम्हारे उपदेशों के अधिकारी नहीं है। अर्थात इन्हें ज्ञान चर्चा सुनने की इच्छा नहीं है। यहाँ भगवान जी की प्रेम अपराभक्ति में ही निष्ठा है, अतः दूसरे ज्ञान प्रसंगों को यहाँ चर्चा ही नहीं है। भक्तमाल के टीकाकार श्री प्रिया दास जी श्वेत द्वीप में निवास करने वाले भक्तजनों की उपासना के संबंध में तीन कविताओं में इस प्रकार कहते हैं।
श्वेत दीपवासी सदा रूप के उपासी गए। गए नारद बिलासी उपदेश आशा लागी है, दई प्रभु सैन जिनी आवो एह एन दृग, देखे सदा चैन मति गति अनुरागी है। फिरे दुख पाई जाई कहीं श्री बैकुंठ नाथ, साथ लिए चले लखो भक्ति अंग पागी है। देखियो एक सर खग रहे ध्यान धरी, ऋषि पूछे कहो हरि कहो बड़ो बड़ भागी है। श्वेत के निवास करने वाले भक्तजन सदा भगवान जी के रूप की उपासना करते हैं। रूप माधुरी का दर्शन ही उनका साधन और साध्य है। अपने उपदेशों से सभी को कृतार्थ करते हुए सदा सर्वत्र विचरने वाले कोत की श्री नारद जी एक बार श्वेत द्वीप को गए। वहां के भक्तों को उपदेश देने की आशा लगी थी। भगवान जी ने इशारा किया कि उपदेश देने की इच्छा से यहाँ मत आओ, यहाँ के भक्त लोग सदा परम आनंददायक हैं, रूप का दर्शन करते रहते हैं, उनकी बुद्धि मेरे रूप में अत्यंत आसक्त है। मन ही मन दुखी होकर के नारद जी लौट आए और वैकुंठ धाम में जाकर के वैकुंठ नाथ जी से सब बात कही। तब भगवान जी ने कहा, हम तुम्हें साथ लेकर के चलें और देखें कि किस प्रकार उन भक्तों के रोम रोम में भक्ति रम रही है। दोनों श्वेत द्वीप पहुंचे तो वहां देखा कि एक सरोवर के तट पर एक पक्षी ध्यान लगाए बैठा है। नारद जी ने पूछा, भगवान ये पक्षी इस प्रकार कैसे बैठा है? भगवान जी ने कहा, ये बड़ा ही भाग्यशाली है, क्योंकि भक्ति में पूर्ण रूप से लीन है। बरस हजार बीते भये नहीं चित चीते, प्यासे रहत ए पे पानी नहीं पीजे। पावे जो प्रसाद जब जीव जो स्वाद लेत, लेत नहीं और याकी मति रस भीजिए। लीजिए बात मानी जल पान करी डारी दियो, लियो चोंच भरी दृग भरी बुद्धि दीजिए। अचरज देखी चख लखे लगे न निमेश केहूं, चहु दिशि फिरियो अब सेवा या की कीजिए। इस भक्त पक्षी को इस प्रकार ध्यान करते हुए एक हजार वर्ष बीत गए हैं।
परंतु अभी इसके मन की अभिलाषा पूरी नहीं हुई है। पानी में रहते हुए भी ये प्यासा रहता है, परंतु पानी नहीं पीता है। इसकी ऐसी निष्ठा है कि इसे प्रसाद मिले तभी जीभ से उसका स्वाद लेता है। बिना प्रसाद के कभी कुछ भी ग्रहण नहीं करता है। इस प्रकार इसकी बुद्धि प्रसाद रस में मग्न हो गई है। मेरी इस बात को मान लीजिए। नारद जी को प्रकट दिखाने के लिए भगवान जी ने जलपान करके शीश जल उसके सामने रख दिया। तुरंत उसने चोंच भर के पी लिया। भगवत प्रसाद के स्वाद से उसके नेत्रों में नंद के आँसू आ गए और बुद्धि भोर होगी। इस आश्चर्य को देख करके नारद की टकटकी लगाकर उस भक्त पक्षी का दर्शन करने लगे। फिर उनके चारों ओर फिर करके उसकी परिक्रमा की और कहने लगे कि अब तो हम यहाँ रहकर कुछ काल इनकी सेवा करेंगे। चलो आगे देखो को रहे न प्रेखो भाव, भक्ति करी लेखो गए दीप हरि गाइए। आयो एक जन धाये आरती समय बिहाए, खेची लिए प्राण फिरी बधु या की आइए। वही इन कहीं पति देख्यो नहीं मही परियो, हरियो याको जीव तन गिरियो मन भाइये। ऐसे पुत्र आदि आए सांचे हित में दिखाए, फेरी के जीवाए ऋषि गाय चित लाइए। भगवान जी ने कहा अभी और आगे चलो, यहाँ के भक्तों की भक्ति का विचित्र भाव देखो और फिर उस पर विचार करो। श्री वैकुंठनाथ और नारद जी श्वेत द्वीप में और आगे गए। वहां एक मंदिर में भगवान जी के नाम और लीलाओं का गान हो रहा था। मंदिर में आती हुई थोड़ी देर बाद एक भक्त दौड़ करके आए। जब उन्हें यह मालूम हुआ कि आरती हो गई, मंदिर बंद हो गया, हम दर्शनों से वंचित रह गए, इस पश्चाताप से उसके प्राण खिंच गए। वह निर्जीव होकर के गिर पड़ा। पीछे से उसकी स्त्री भी आई और इसने भी वही पूछा कि क्या आरती हो गई? तो उन लोगों ने फिर भी वही बात कही जो उसके पति से कही थी कि हाँ, आरती हो गई। तुम्हारा पति भी आरती का दर्शन नहीं कर सका, देखती नहीं हो, वह निर्जीव होकर के पृथ्वी पर पड़ा है। फिर तो आरती अदर्शन जन्य दुख ने इसके भी प्राणों को हर लिया।
इसका भी शीर निश्चेष्ट होकर के पृथ्वी पर गिर पड़ा। इसी प्रकार उसके पुत्र आदि भी आए। दर्शनों के वियोग में वे भी सभी निष्प्राण हो गए। रूप माधुरी देखे बिना उनके मन को मरण ही अच्छा लगा, जीव प्रिय नहीं लगा। उनका दर्शनों का ये प्रेम नारद जी को अति प्रिय लगा। वे सभी भगवत प्रेम में सच्चे दिखलाई पड़े। भगवान ने नारद जी को सच्चे प्रेम का दर्शन कराया। कुछ समय बाद जब पुनः आरती होने लगी, तब सभी भगवत कृपा से जीवित होकर के दर्शन अनंत में भोर हो गए। व्यास आदि ऋषियों ने इन चरित्रों का गान किया है। इनका चिंतन कीजिए। श्वेतद्वीप निवासियों की भगवत भक्ति। श्वेतद्वीप भगवान नारायण का अनिर्वचनीय धाम है, जो क्षीर सागर के उत्तर भाग में विशाल द्वीप के रूप में स्थित है। इसकी ऊंचाई मेरु पर्वत से बत्तीस हज़ार योजन है। वहाँ के निवासी इंद्रियों से रहित, निराहार तथा ज्ञान संपन्न होते हैं। उनके अंगों से उत्तम सुगंध निकलती रहती है। उस द्वीप में सब प्रकार के पापों से रहित श्वेत वर्ण वाले पुरुष निवास करते हैं। उनकी ओर देखने से पापी मनुष्यों की आँखें चौंधिया जाती हैं। उनके शरीर तथा हड्डियाँ वज्र के समान सुदृढ़ होती हैं। वे मान अपमान को समान समझते हैं। उनके अंग दिव्य होते हैं। वे शुभ योग के प्रभाव से उत्पन्न बल से संपन्न होते हैं। उनके मस्तक का आकार छत्र के समान और स्वर मेघों की घटा के गर्जन के समान गंभीर होता है। उसके बराबर बराबर चार भुजाएँ होती हैं। उनके पैर सैकड़ों कमल सदृश रेखाओं से शोभित होते हैं। उनके मुँह में साठ सफ़ेद दांत और आठ दाढ़ें होती हैं। वे सूर्य के समान कांतिमान तथा संपूर्ण विश्व को अपने मुख में रखने वाले महाकाल को भी अपनी जिहाओं से चाट लेते हैं। जिनसे संपूर्ण विश्व उत्पन्न हुआ है, सारे लोक प्रकट हुए हैं। वे धर्म, शांत स्वभाव वाले मुनि तथा संपूर्ण देवता जिनकी सृष्टि है, उन अनंत शक्ति संपन्न परमेश्वर को श्वेत द्वीप के निवासी भक्ति भाव से अपने हृदय में धारण करते हैं। चंद्रमा के समान गौरवर्ण और सब प्रकार के उत्तम लक्षणों से संपन्न वहाँ के निवासी प्रतिदिन ईशान कोण की ओर मुँह करके हाथ जोड़े हुए उन पर ब्रह्म परमात्मा का मानस जप करते हैं।
उनके मन की एकाग्रता से भगवान श्री हरि प्रसन्न होते हैं। प्रलय काल में सूर्य की जैसी प्रभा होती है, वैसी ही उस द्वीप में रहने वाले प्रत्येक पुरुष की होती है। इस प्रकार वह द्वीप तेज का निवास स्थान ही है। भगवान श्री हरि भी वहां के निवासियों को तेज पुंज के रूप में ही दर्शन देते हैं। उस समय उनकी प्रभा हजारों सूर्यों के समान होती है। उस समय वहां के निवासी दोनों हाथ जोड़ करके नमो नमः कहते हुए उनकी ओर तेज गति से दौड़ते हैं और विभिन्न प्रकार के उपचारों से उनकी पूजा करते हैं। तत्पश्चात उनकी इस प्रकार स्तुति करते हैं। जितम ते पुंडरीकाक्ष नमस्ते विश्वभावन, नमस्ते ऋषिकेश महापुरुष पूर्जा। तदंतर वहां पवित्र और सुगंधित वायु बहुत से दिव्य पुष्प एवं कार्य उपयोगी औषधियों को लेकर के आती है, जिनसे वहां के पंचकालवेता अनन्य भक्त मनसा वाचा कर्मणा उन तेजोरूप भगवान श्री हरि का पूजन करते हैं। श्री भक्तमाल में अष्टनाग इलापत्र मुख अनंत अनंत कीर्ति विस्तारत, पदम संकुपन प्रगट ध्यान उरते नहीं टारत। अंशु कंबल बासकी अजित आज्ञा अनुवर्ती, करकोटक तक्षक सुभट सेवा से धरती। आगमोक्त शिव संहिता अगर एक रस भजन रति, उरग अष्टकुल द्वारपति सावधान हरिधाम थिति। भक्त सर्पों के आठ वंश हैं। ये भगवान जी के द्वारपाल हैं। प्रभु की सेवा में सदा सावधान रहते हैं। भगवान जी के धाम में इनकी स्थिति है। इलापत्र जी और अनंत मुख वाले शेष जी अनंत भगवान की कीर्ति का विस्तार करते रहते हैं। पदम और शंकु इनका प्रण प्रसिद्ध है। ये हृदय से भगवान जी के रूप का ध्यान कभी नहीं टालते हैं। अंशु कंबल और वास की ये भगवान जी के आज्ञाकारी हैं। कंकरोटक और तक्षक ये बड़े वीर हैं। सेवा रूपी भूमि को सदा अपने सिर पर धारण करते हैं। शिव संहिता नामक आगन में इनका वर्णन है।
श्री अग्रदास जी का कथन है कि इन भक्त सर्पों की भजन में सदा एक रस प्रीति रहती है। यहाँ अष्ट नागकुल के नागों की भक्ति संक्षेप में दी जा रही है। पुराणों में नागों के आठ कुल प्रसिद्ध हैं। ये हैं अनंत, वासुकी, तक्षक, कंक्रोटक, पदम, महापदम, शंखपाल और कुलिक। ये प्रजापति कश्यप और नाग माता कद्रु की संतान हैं। ये आठ नाग क्रमशः पूर्व आदि आठ दिशाओं के स्वामी हैं। पदम, उत्पल, स्वस्तिक, त्रिशूल, महापदम, शूल, शत्र और अर्धचंद्र। ये क्रमशः इन आठ नागों के आयुध हैं। अनंत और कुलिक ये दोनों ब्राह्मण नाग जातियाँ हैं। शंखपाल और वासुकी क्षत्रिय, महापदम और तक्षक वैश्य तथा पदम और कंक्रोटक शूद्र नाग हैं। अनंत और कुलिक नाग शुक्ल वर्ण तथा ब्रह्मा जी से उत्पन्न है। वासुकी और शंखपाल रक्त वर्ण तथा अग्नि से उत्पन्न है। तक्षक और महापदम स्वल्प पीतवर्ण तथा इंद्र से उत्पन्न है। पदम और कंक्रोटक कृष्ण वर्ण तथा यमराज से उत्पन्न है। भगवान अनंत का ही एक नाम शेष भी है। भगवान श्री हरि उन्हीं शेष को शैया बना करके क्षीर सागर में शयन करते हैं। वे शेष जी अपने एक हज़ार मुखों और दो हज़ार जिहाओं से सदा भगवान श्री हरि का नाम जप करते रहते हैं। उन सर्व आधार प्रभु का आधार बनने का परम सौभाग्य प्राप्त है शेष जी को। वस्तुतः शेष जी भगवान श्री हरि की ही विभूति है। जिस समय ब्रह्मा जी की आयु दो परार्ध बीत जाती है, उस समय काल शक्ति के प्रभाव से सारे लोक नष्ट हो जाते हैं। पंच महाभूत अहंकार में, अहंकार महतत्व में, महतत्व प्रकृति में लीन हो जाता है। उसी समय भगवान श्री हरि ही एकमात्र शेष रह जाते हैं। इसी से उनका एक नाम शेष भी है। भगवान शेष सेवा भक्ति के आदर्श उदाहरण हैं। उन्होंने स्वयं को अपने प्रभु का सेवा उपकरण बना लिया है। वे ही प्रभु की शैया हैं, वे ही प्रभु के छत्र हैं और वे ही उनके सिंहासन। प्रभु जब लीला अवतार लेते हैं तो वे भी उनकी सेवा के लिए आ जाते हैं। श्री राम अवतार में उन्होंने अनुज लक्षण बन करके सेवा का आदर्श दिखाया।
तो श्री कृष्ण अवतार में अग्रज संकर्षण बलराम के रूप में उनके संरक्षण का भार वहन करने की लीला की। वे ही पाताल लोक में नागराज शेष नाग के रूप में कंकरोटक, तक्षक आदि नागों से घिरे बैठे हुए मन वचन शीर के कर्मों द्वारा भगवान वासुदेव का जप करते हैं।